हेलो दोस्तों मैं आप लोग के सामने आज रिव्यू करने वाला हूँ Trendy Wet and Dry DX वाला मोडल युलेकाफ फॉविस की तरफ से ये मैंने काली खरीदा है तो इसको मैं आज रिव्यू करने वाला हूँ आप लोग के सामने मैंने वैसे अल्रेडी इसको ओपेन किया है फिर भी आप लोग के सामने आज एक बार फिर से इसको ओपेन करूँगा मैं मैंने बहुत रिसराच के बार इसको खरीदा है मुझे जो जो फीचर्स चाहिए था वैसे सभी फीचर्स इसमें नहीं है लेकिन जो इंपोर्टन फीचर्स मुझे चाहिए था वो है इसमें इसलिए मैंने इसको चूज किया है मैरा सबसे इंपोर्टन और मुझे सबसे जो मैरा सबसे ज्यादा प्रायर्टी था वो था कि एक बारा साइस का एक वैक्वाम क्लीनार हो जो कि मतलब 10-20 लीतर का एक वैक्वम क्लीनार हो और जिसमें reusable dust bag हो reusable dust bag washable dust bag हो बाकी कुछ कुछ मोडल से इसमें आपको paper bag मिलेगा paper bag मिलने से क्या होता है वो फर जाता है फटा पर उसको चेंस करना पड़ता है फिरी से खरीदो बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा पैसा खर्चा होता है लेकिन इसमें आपको रिविजेबल और वाशेबल डास पैक मिलेगा इसलिए मैंने इसको चूज किया है और इसका चूज करने का कारण है इसमें एक हैपा फिल्टर है मुझे हैपा फिल्टर चाहिए था है इसमें आपको हैपा फिल्टर भी मिलेगा क्यों इस रिप्लेस अपर से इसको रिपलेस भी आप कर सकते हो representing इसमें स्पॉण्ज फिल्टर भी आता ए इसमें जो फिचर नहीं है जो मुझे छाहिए था वो है कि मुझे स्टिल-ट्रॉम का एक वैक्वूम क्लिन चाहिए थ फिर भी यह चलेगा यह तो मतलब मैंने इसको काफी कम में खरीदा है लेकिन इतना भी कम नहीं है दस अजार है दस अजार तो मेरे लिए ज्यादा ही होता है मेरा बज़ेट था कि मैं सारे साथ आठाजार में कुछ अच्छा वाला खरीद लो लेकिन यह मुझे दस अजार पर में किसी किसी में 8500 ऐसा ऐसा था फिर भी मैंने ऑफलाइन में ऑफलाइन से खरीदा क्योंकि मुझे प्रोड़क्त देखना था और थोड़ा सा इंस्पेक करके लाना था क्योंकि ओनलाइन से खरीदने से कभी कबार टूटा-फूटा आ जाता है लेकिन मैंने इसको अच्छ इंपोर्टेंट क्या लिखा हुआ है इसमें आप देख सकते हो कि यह जो प्रिंटर प्राइस है यह 12,500 है लेकिन मैंने इसको लिया 10,000 में और इसका आप देख सकते हो कि यह 7.8 कजिगा है और इसका वाट है 1150 और जो सक्षम पावा है है और मोस 18 कपी है जो बाकी तो सिमिला है एक ही यूनिट है तो चलिए इसको ओपें करते हैं चलिए ओपें करने से पहले इसका बॉक्स ही थोड़ा डेख लेते हैं और इसमें एक बच्छे और ममी है एक क्लीन फ्लोर में वो लोग खेल रहे हैं वो लागा है कि नंबर वन बैंड चलिए यूज करने के बाद पड़ा चलेगा एक जैकली नंबर वन है कि नहीं है बाकी इसमें यह कुछ इंस्ट्रक्शन दिये हुए है जो कि वेट एंड ड्राइख क्लीनिंग के लिए बाकी तो कुछ नहीं इसमें फोबीस का टेक लगा हुआ है और मोडल लिखा ह हुआ है तो चलिए ओपेंड करते हैं वैसे मैंने अल्रीडी ओपेंड किया है आप लोग के सामने फिर से एक बार ओपेंड करूंगा मैं यह इसलिए मैंने ओपेंड किया था इसलिए मैंने बाहर रखा था तो यह है यह मैं आपको मेरा यह दिखा रहा हूं देखिए यह है आपका जो मैंने खरीदा था ये cash memo है मैंने 10,000 में खरीदा एक्जर्टी प्रोड़क का दा में 1474 उपीस जिसमें cgst and sgst लगके आपका almost 10,000 का हो जाता है मेरा इसमें कुछ कुछ safety information दिया हुआ है आपको क्या करना है क्या नहीं करना है प्रोड़क के साथ इसमें में ज्यादा details नहीं जाओंगा बस safety information और प्रोड़क को कैसे यूज किया दाता है उसी के बारे में यह लिखा हुआ है और साथ में आपका यह वाइडेंटी काड भी आता है यह दिखे यह वाइडेंटी कड फोड़क के तरब से आप समय सा इसको शील लगके लाईए दुकान से जब लाएंगे तो चलिए इसको खोलते हैं तो चलिए जैसे कि आप देख रहे हो एक होस्पाइब दिया गया है सक्षण के लिए होस्पाइब में मुझे यह फीचर सही है था किसी किसी में यह फीचर आता नहीं है यह आप कॉंट्रोल कर सकते हो सक्षण को जैसे कि आप देख रहे हैं यहाप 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 जो कि बहुत ही हैल्फुल होता है जब आप गाड़ी आपका खुट का कार्ड साफ करें तो कुछ भी साफ करें तो यह सक्षन पाउर कांट्रोल के लिए बहुत ही कि बहुत ही सुभीदा जनक कि फीचर दिया गया है कि बाकी इसमें अपका है यह एक्स्टेंशन पाइप इसा दो एक्स्टेंशन पाइप दिये गये हैं तो वीडियो बनाते समय एक बच्छा आ गया था फिर से यह दो एक्स्टेंशन पाइप आपका दिया है जो आपको सीलिंग अगा बहुरा साफ करने के लिए कपी अच्छा होगा साथ में आप यह देखिए एक ब्राश दिया हुआ है यह ब्राश अपका माल्टी पर्पोस ब्राश है आपको लैप टॉप या कुछ भी साफ करने के लिए यह कफी अच्छा है इसको आख बाकी आप यह दिया गया है यह है वेट फ्लोर के लिए ब्राश यह देखिए तो यह है एक वेट स्क्वीज ब्राश वेट फ्लोर साफ करने के लिए अच्छा है इसमें आपका हुईल भी दिया हुआ है दो हुईल है यह देखिए और यह आप किसी भी तरह आप इसको घूमा सकते हो यह देखिए और यह है अफोल स्टी बर्स आपको यह किसी भी सोफा उफा साफ करने के लिए अच्छा है यह हो गया सबसे ज़रूर वाल ब्राश यह कारपेट और फ्लोर ब्राश है इसमें एक स्विच है जोकी देने से अब देखिए यहां से एक ब्राश निकल गया आता है जोकी आप वो कारपेट श्राफ करने के लिए आसानी हो और यह दबाने से नीचे चला जाता है यह अब अब ही फ्लोर साफ कर सकते हैं किसी और इसको मौँर सकते हो इसे कर घुमा सकते हो इस साफ़के समय कफी अच्छा होगा बाकि यह मेन इपकुन केनर इतना भी हलका नहीं है वैसे हलका ही है एक हर्थ से आप आसानी से उथा सकते हैं इसको इसके साथ आपका हुईल भी आता है मैंने अधे लिए लगा के ही रखाया हुईल को हुईल लगाने के लिए आपको कुछ करना नहीं है सिर्व इसको पूश करना है और यह लग जाएगा इसके साथ और एक एक सेसरी आता है यह मैं दिखाने के लिए भूल गया था ये क्रेविस जो आपको blower और suctioning के लिए काम आएगा एक्सेसरीस यही एक्सेसरीस आता है आप देख सकते हैं यहां पर यह है दो आपका extension tube यह हो गया host pipe यह हो गया आपका squeeze wet squeeze है wet surface के लिए ब्राश रहिया यह हो गया आपका half holstery जो आप यह यह यूश करके आप कुशन पीलो कुछ भी आप सोफा अगर हो आप यह साफ कर सकते हो और यह हो गया क्रेविस बर्स जो की मतलब यह ब्लो करने के लिए या कुछ भी अगर कहीं चुपा हुआ समान जैसे कि आप यह सब में यह सब साफ करने के लिए काफिया असान होता है और यह हो गया माल्टी पर पस ब्रस फिर से और यह फ्लोर एंड करफर ब्रस तो इतना ही आता है कुल मिलाकर आपको इतना ही एकसेशरिस इसके साथ मिलेगा और साथ में चार हुआता है आपको मैं दिखा रहा हूं तो ऐसा कुछ फ्वील आता है इसमें दो एक में दो दो लगा रहाता है तो ऐसा आपका अचार आएगा टोटल इसमें आठ फ्वील होता है जो 360D की रोटेशन आप कर सकते हो इसके साथ यह देखिए यह लगाने के लिए को कुछ करना नहीं है इस तो start on off करने के लिए और यह जो है यह आपका जो cord है cord को खीचने के लिए जैसे कि मैंने निकाला इसको दबा दिया तो इसको फूल कर लेगा इसको खीच लेगा इसको खीच लेगा अब खीच नहीं रहा है तो आप थोड़ा सा ऐसे खीचिए इसको फिर से स्विच दीजे कि खीच लेगा और इसमें आपको यह handle में लेगा carry करने के लिए इतना भी भाड़ी नहीं है आप अलाम से carry कर सकते हो इसको इसमें आपका यह blow यह होगा आपका suction के लिए यह suction के लिए और इस तरब आपको एक और मिलेगा जो की blower के लिए इसमें आपका blow होगा हवा और इ इसमें आपको एक Switch मिलता है जो की indicator है जब आपका कुछ ब्लोक होगा स्क्षन नहीं हो रहा तो यह indicator आपको ओन होगा और जब आपका Touchback फूल हो जेगा तो भी और इसमें आपका caution भी दिया जाता है जिसमें लिखा रहता है कि.. यूस्ट वी यूज दी प्रोड़क्ट विड क्लोट बेक्ट एंद एक फिल्टर फो द्राइक लिए द्रैकलिनिंग के लिए आपको हर फिल्टर और लॉट कि उस ते लिए केलिए आपको नहीं करना है इसको आपको ना लिए यहां पर उत्राइए तो उठ जाएगा उसके बाद आप निकान के देख सकते हैं इसमें हो गया यह आपका डाश्बेक मैंने इसको लगा के ही रखा है और यह जो है यह हपा फिल्टर है तो यह है आपका डाश्बेक्ट यह वाश्रेबल डाश्बेक है इसी के बज़े से मैंने इसको खरीदा है और यह आपका है हवाफा फिल्टर जो की काफी काम का होता है हपा फिल्टर और यह डाश्बेक्ट मैंने लिए बहुत जोरुजी था जोरुजी फीचर था मतलब वह चाहिए गिफ मोस प्राइड़ि मैं इसको सबसे जादा प्राइड़ि देता यूट्यूब वीडियोस और रिव्यू टेखने के बाद मुझे पटा चला कि यह हमेशा जो वाश्बेक है और आप भी मेरे हिसाब से जब आप खरी देंगे कुछ भी कोई भी आपका वैकूम क्लीनर इन फ्यूचर आप खरी देंगे तो हमेशा याद रखिए कि आपका ज चैँ बाता है और कम कि यहंदा हाइगा और यह जो हिया यह हपा फिल्टर है हपा फील्टर भी आप इसको रिमूब कर सकते हो यह हाथ सेमें फiones ف़ॉं पखर रहा हूँ है इसलिए इसको रिमूब नहीं कर पा रहा हूँ- मैं आपको यह रिमूफ करके भी दिखाओंगा त पर फिल्टर है इसको भी आप रिमूफ कर सकते हो इसको आप वाश भी कर सकते हो चलिए आपको रिमूफ करके दिखाता हूं इसको रिमूफ करने के लिए कुछ नहीं इसमें आपका डारेक्शिन डिया हुआ है हम देख सकते हो यह लॉक एन अनलोक के लिए लॉक के लिए देखिए और तरफ और यह लोग करने से अपका ये खोल जाएगा कि देखिए यह हाफा फिल्टर का कोभर है और यह हैँ को हाफा फिल्टर तो यह रिमोवेबल है ब्रस्टरेयबल आप ब्रस्टर au Civ यह ब्राश कर सकते हैं कि यहाँ पर देखने के लिए कुछ ऐसा है और इसमें आपका इसपोंस फिल्टर भी दिया गिया है इतना ही यह है स्पॉंस फिल्टर, जब आप वैट क्लिनिंग करते हो तो आपको यह दास बेक्ट और है फिलटर दोनों को रिमुब करके रखना और इस इसी को यूज़ करके आपको यह यूज करना है во दिश ज़रूरी और यही कॉस्इन आपका अपर में भी level में भी लिखा हो रहा हेता है तो इतना ही यह है अपका almost 20 liter का आपका यह carry कर सकता है यह बोला जाता है कि almost 10 liter का यह bag है यह बड़ा bag है यह आप remove कर सकते हुए ह है है यहां से आप is झाल खीछने से मैं आपको खूल के दिखाता हूँ, ये कैसा है इसको खिशो तो कीचो? हाँ, कीचो? ये खिशने से निकल जाता है तो ये इतना बदा होता है देखिए बदा सा इसका बंठाः ही हो ये हो गया, इसमें आपका डास्त आएगा इसको आपको यहां पर लगाना है इसके साथ लगाना है वैसे यह जो आपको पाइप दिया गया था इसके साथ इसको आप यहां पर गुमा के लगाने से यह लग जाएगा यह जो है इस यूनिट में आपको इसकी से इसको गुमाने से यह लग जाएगा रोटेट करने से और जो दास्त है आपको host pipe यहां पर लगाना और यह जो है इसको press करने से यह खोल जाएगा कि यह नगाना है तो अल्पिमेट видели आफका दास्ड वैक है है यहाँ पे जाएगा और यह दास्ट यहाँ पे जाएगा लास्ट भया देख हंगा है इसको black cleaning करे लगाने के पाधा भी इसको स्टार्ट करके आप लोगो चला के लिखाएंगे तो मैंने ये आप लोग को दिखाने के लिए सजा भी लिया है किए शेस्सेरीस आते हैं और ये साथ में इसको पुरा फीट कर दिया है चलाने के लिए मैसीन और यहां पर मैंने कनेक्ट भी कर दिया आप दोग देख सकते हो कफी लंबा है जो कॉट है और मुस्ट फाइब मीटर का बोला गया है मुझे मैंने वैसे मेजर किया नहीं तो फाइब मीटर के कॉट है एक रूम के लिए हो जाते हैं आप अगले से में लगा के रखेंगे एक दो रूम तो अब अराम से क्लीन कर ही पाऊगे तो इसको चला के देखते हैं चलाने के लिए कुछ नहीं यह स्विच अपको दबाना है मैसीन स्टाट हो जाएगा काफी वैसे नॉइस है थोड़ा बहुत नॉइस करते नंगी में गुटि जाएगा प्या छेका ऑप मते मेंगे करनेको रिया थे कित रहे हूँ करन यह गले पाऊछियाए प्लम गया प्यों करेते है तो गास मैंने आप लोग को दिखाने के लिए एक्स्टेंशन और ये फ्लोर बस भी लगा दिया थोड़ा गंडागी भी फैला लिया ये डाल चावाल कुछ मैंने फ्यका है देखते हैं ये क्लीन कर पाते है कि नहीं कर पाते है हुआ आप देख सकते हो इतने आदानी से ये क्लीन कर रहा है लाउ विट जाह को अ ये आप देख सकते और यां से जोफने शाप आए बिख्या दिया हमार यां का तो आप देख सकते हो दाल शाल को इसने असानी से हीनियों साफ कर दिया अभी थोड़ा है वैसरा ही अध्यां का फी आप आठ्चा है यह साफ करने के लिए कि आप आसानी से इपलो को साफ कर दिया यह थोड़ा गंडा एक खालार गंड़ी है लिए तो अच्छा लग रहा है यह करके बाकी भी उज़कर के देखते हैं कैसा है बाकी जमख स अब इसे फोस्पाइब उसकर के देखते हैं यह जो डाल शाह ले थोड़ा यह इसको को साफ कर पाते हैं कि नहीं कर पाते हैं कि आप देख रखते हैं यह कितने आसानी से इसको कीच रहा है कि आल सावाल मुणी जो भी है आसानी से यह कीच रहा है कि यह देखिए कितने आसानी से कीच रहा है सब्सक्राइब करने के लिए मेरे हिसाब से यह काफी अच्छा होगा तो चलिए थोड़ा सोफा साफ करके देखते हैं इसके जो आफॉल्स्ट्री ब्राशे यह यह यूज करके यह है आफॉल्स्ट्री ब्रस जिससे आप कोई सोफा या कूश्यन अगर आप यह साफ कर सकते हो चलिए यह यूज करके देखी लेते हैं हिसे 1 कि धर्कार एप सपेश्का है आए इस्टार कोड़ात्य स्केंदें को यह अपर इसंद म्रोट है completed भार त्हंता गिये आप निखिया vasat उकिस्टार के लिए ओधिया तो तक्सम पहुआ चाही है, कापियर चाही है, तक इस पहर दीजिए तक्सम पहुआ है, तो इत्रा बात यूज करके देखे हैं, यह है अपका क्रैविस नजल, यह यूज करके आप सोफा या कुछ भी अगर कहीं पे चोटा सोटा जागाज बाकी जहां पे बाकी बाकी ब्रा पे देखिया यहाँ पे टुपए भी तुपए भी ते से, को अब साप साइबा, न वज भी लिष करके इहाँ पे देखिये, व्रूठी एँश्पाफ़ है तक्सम बाहुआ है बदयासे ने कर सक्टब, यह बहुत तहाएं खापे उधता है, पालकी प्ड़ार में पहुत प करें तरह साफ कर जा है कर दो दो कि यह हैं मौल्टी पॉर्पोस ब्राश तो यह यूज करके आप लैपटॉप भी क्लीन कर सकते हो चलिए लैपटॉप क्लीन करकर देखते हैं यूज करके कर देखते हैं कर देखते हैं अब इसका ब्लॉवर फंक्शन यूज़ करके देखते हैं कैसा होगा यह यह आपका हूल ब्लॉवर फंक्शन के लिए दिया गया है की तो यहां से इसको निकलना परेगा और इसको की यहां पर फीट करना परेगा के हां कर यह लेते हैं funding कर के आप के लिए यह लोक और इसको प्रेश करने शेज्थ ए खीटीरे और यह निकाल आएगा वills करनेट कुस्सा इसको यह हो गया लॉक तो अभी हम लोग इसका ब्लोव फांक्शन यूज़ करके देखेंगे कैसा है यहाँ पर थोड़ा गंडगी अब लोग देख सकते हो चलो इसको ही अभी ब्लोव करके देखा जाए ब्लोव फांक्शन यूज़ करके यह किया मैंने ओन देखें तब चला गये कहां कहां है यह देखें यूज़ काफिए काफिए अच्छन यूज़ करके देखेंगे किना हवा है काफिए अच्छन यूज़ करके दोस्तों अभी हम लोग ने इसका वेट ड्राइन ड्राइन ब्लोवार फंक्शन कैसा है वह देखा अब हम लोग इसको वेट सर्फेस में भी उसकर के देखेंगे कि उससे पहले देख लेते हैं डास्ट एक्च्छली गए कहां तो डास्ट कहां पर है वह देखने के लिए आपको यह डास्बेक में अब यह दास्ट होगा तो देखने वह द्ली पर हम लोग इसको खोलना पुड़ेगा आपको केसे साफ करेंगे डास्ट तो देख ले एक बार इसको खोलना पड़ेगा को लें के बाद कि आपको डास्टबेक में डास्ट दिखाई देगा यह होगत आपको हेपा फिल्टर और यह है डास बेग तो अशली हम लोगों ने जो डाल चावल खीछे थे यह डास बेग में होना चाहिए तो चलिए देखते हैं इसको मैं रख लेता हूं कहीं पर अब जब भी रखेंगे इसको इस तरह से रखने से अच्छा है कभी इसको है पाफ फिल्टर को आप नीचे करके मत रखिएगा ऐसे उल्टा करके रखने से आपका यह थोड़ा सेफ होगा तो यह रहा था आपका डास बेक इसको खोल के दाल शौप देखी लेते हैं इसको ऐस इसमें एकास रॉक रहाता करने से लोख इस तरह रोटेर करने से आंबलोख इसमें देखे हुआ है तो इसको खिशने से हम लोगो को इसके अंदर में क्या क्या है वो देखने के लोगा अधो ऑच पर एक जा रहा हुआ है श्ञ झirsiniz हम स्द्स्कें धरव तो इसी के बीच में इसी में होना चाहिए दालचावल इसको निकाल के देखते हैं तो यह देखिए कितना सारा गंडगी निकला है तो ऐसे ही आपको यह साफ करना पड़ेगा तो अभी हम लोग इसको और जो हैपा फिल्टर है दोनों को निकाल के वेट सार्फेस में यूज़ करके देखेंगे इसका परफॉमेंस कैसा है तो अचलिए इसको मैं निकाल लाता हूं निकालने के बाद इसको फीट करके आप लोग को दिखाएंगे हमें सब वेट सार्फेस में यूज़ करने के लिए मैं थोड़ा पानी भी लेके रखा है आप लोग को डेमोस्टेशन दिखाने के लिए तो जब खोलेंगे आप खोलने के बाद इसमें कुछ ऐसा एक स्पोंस फिल्टर दिखाई देता है यह लगे रहना चाहिए स्पोंस फिल्टर यह जो दूरी है वेट सर्फेस के ल दाला है और यह वेट फ्लॉर का जो ब्राश है इसको भी इसमें फिट कर दिया है तो अब इसको देखते हैं कि यह पुरा क्लीन कर पाते हैं कि नहीं वेट फ्लॉर को चलिए इसको स्टार्ट किया जाए प्लॉर के आपे जाए कर दिया है कि इसको खोल के देखता हूं इसके अंदर में कितना पानी है ज्यादा वैसे मैंने पानी दिया नहीं था कि इसको खोल के देखते हैं कितना खीछा यह देखिए अंदर में आप पानी देख सकते हो तो ठीक था की कोच खीछा है तो स्पोंस में थोड़ा बोर पानी लगा हुआ है स्पोंस फिल्टर में तो जैसे कि आप लोगों ने देखा आभी पाफॉमेंस अच्छा ही है लेकिन वेज सर्फेस का मुझे इतना भी अच्छा नहीं लगा मैं सोचा था कि यह पूरा फुली ड्राय हो जाएगा लेकिन यह फुली ड्राय नहीं हुआ अभी थोड़ा बोर ही इसमें पानी लागा हुआ है तो मुस्स पोड़ा बोर आप देख सकते हो थोड़ा गिला गिला है तो पूरा ड्राय कर पाते हैं कि नहीं वहीं देखते हैं कि अब लोग देख रहे हो पूरा ड्राय होता नहीं फिर भी बहुत बार लागाने के बाद हावा आने के बजासे में भी कुछ-कुछ जगह में पूरा ड्राय हुआ है और कुछ-कुछ जगह में अभी थोड़ा बोट वेट लग रहा है लेकिन जो पानी का जो अभर फ्लो होता है उसको लेकिन आप पूरा खीछ लेगा स्टिल फ्लो थोड़ा सा आपका वेट ही रहेगा तो I am not that satisfied with the wet cleaning of this vacuum cleaner तो पूरा मैं satisfied नहीं हूँ वेट क्लीनिंग का तो पूरा मैं satisfied नहीं हूँ वेट क्लीनिंग का तो स्टिल ड्राय के लिए अच्छा है और वेट के लिए अगर आपका पूरा पानी पानी ही पानी है फ्लोर में तो उसको आप खीचने के लिए ये अगर आपका बाजट में आता है वैसे मेरा 10,000 लिया था मेरा 10,000 बाजट में नहीं था मैं सोच रहा था कि मैं 8,000 या 7,000 में कुछ या 6,000 में कुछ वेक्वाम के लिए नहीं खर दिए हो हैपा फिल्टर जिसे आप देख सकते हो और एक वाशेबल डास बैक्त हो और जिसक फिचर चरी था जैसे कि हफा फिल्टर और वाशेबल डास बैक्त यह इसमें है और इसी की बज़े से मैंने इसको खरीदा है इसमें एक ही फिचर नहीं है जो मुझे छहिए था वो था स्टिल डाम इसमें स्टिल डाम नहीं है प्लास्टिक से मैनेज हो सकता है क्यमकि most of the vacuum cleaner तो मैंने इसको छूश किया इसलिए लेकिन इसका वैसे स्टायल और डिजाइन है मुझे इतना भी अच्छा नहीं लगता है मैं सच बोलू तो देखने के लिए मुझे इसको इतना भी अच्छा या खुबशुरत मैसिन नहीं लगता है इसका जैसे कि फॉविस में ही आपका अल्टीमो है वो देखने के लिए खुबशुरत है लेकिन यह उसमें क्या होता है आपका पेपर बेगाता है लेकिन इसमें आपका वाशेबल बेगाता है तो मैंने खुबशुरती है उससे जादा मैंने जो मुझे चाहिए था जो फीच वैसे मैं सजेस्ट करूंगा कि तो मेरे तरफ से सजेशन ऐसा ही है कि आप लोग ऐसा एक वेक्वाम क्लीनर खरीदे जिसमें आप लोगों का एक हैपा फिल्टर हो और एक वाशेबल और रियूजेबल डासबेक्ट हो और जिसका जैसे कि इसमें उत्ता ही जुरूरी होता है य एक यह तो यह एक मतलब अगर आपको छोटा मोठा जैसे की आपका कार लिनिंग है या आपको सोफा सेट क्लीन करना हो या आपको घर में फ्लोर क्लीनिंग करना हो तो यह तो इतना 18 KPA काफी ही है अगर आपको एक बजट में आपको एक वैक्वाम क्लीनर चाहिए तो अगर उठना ही और I hope कि युरेका जो फाविस है यह सर्विस भी अच्छा खाशा परवाइ तो इसलिए भी मैंने खरीदा है इसको वो भी मेरा एक डिसिशन घा मैंने या अमेरिकन एक ब्लेंड भी था वी मैन्ने खरीदा नहीं वह वैसे मुझे पसंद Witness these lights अमेरिकन माक्रो टोनिक्स या कुछ ऐसा ही कुछ था तो वह मैंने खरीदा नहीं क्योंकि उसका सर्विस प्रोवाइडर इंडिया में नहीं है मैंने जो सुना जो मैंने मतलब रीव्यू जे देखा तो इसलिए भी मैंने वह खरीदा नहीं यूरेकाफोविस तो इसका तो दिसे हेब पर्स मिलेगा नहीं आपको सब्सक्राइब को मिल झाईब करता है यहिए पर देखा स्थयोत आपको यह विलिटा पर्सकें आको आपको कोई सप्थ मार्न करण के लोड़क लगि 진행14 नहीं है दाएगा उन लोगोंने मुझे बोला है वैसे मैंने अभी देखा है यह आपका अवेलेबल है तो वह भी मेरा एक डिसीशन है यह खरीदने के लिए तो इतना ही अगर आपको यह अच्छा लगा वीडियो तो प्लीज सब्सक्राइब लाइक और शेयर इस वीडियो वीडियो फ्रेंस और फैमिली आपको यू लाइक दिस वीडियो फिर से मिलेंगे आप लोगों से फिर से बाच्छित होगा थैंक यू